टीम बना रहे हो? फैंटेसी टीम का सीक्रेट टिप चाहिए?
बनाओ अपनी विनिंग फैंटेसी टीम क्रिकलिटिक्स के साथ on Cricket.com. Download Cricket.com now. इस खेल में आदत लगना या आर्थिक जोखिम संभव है। जिम्मेदारी से खेलें।
तो RCB और मुंबई इंडियंस ये दो टीम आमने सामने होगी। दोनों ही टीमों के लिए आईपीएल में अभी तक एक एक जीत हाथ लगी है, यानी कि मुकाबला दोनों ही टीमों के लिए बेहद ज़रूरी है और दोनों ही टीम चाहेंगी कि जीत हासिल करे। RCB एक तरफ विराट कोहली रन बना रहे हैं, बाकी कोई खिलाड़ी परफॉर्मेंस उस हिसाब से दे नहीं पाया। दूसरी तरफ अगर आप मुंबई की बात करें तो पिछले मुकाबले में उन्हें एक बड़ी जीत मिली है, टीम ने बहुत रन बनाए। अब बात करते हैं इस मुकाबले की। इस मुकाबले में मुंबई के Playing 11 में तो बदलाव के चांसेस थोड़े कम नजर आ रहे हैं, लेकिन हाँ RCB की टीम में कुछ बदलाव हो सकते हैं। जैसे कि एक खिलाड़ी है Will Jack. Will Jacks को लेकर बात हो रही है कि क्या उन्हें IPL 2024 में मौका मिलेगा भी या नहीं, क्या वो बेंच पर ही बैठे रह जाएंगे? क्योंकि हमने देखी है अभी तक RCB की परफॉर्मेंस, जो मिडिल ऑर्डर में आपके ग्लेन मैक्सवेल और कैमरून Green आते हैं वो परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहे हैं। टॉम मूडी, उनका कहना है जी कि फाफ डु प्लेसी तो भाई कप्तान है, उनकी जगह पर नहीं लगता, लेकिन अगर आप मिडिल ऑर्डर में देखें ग्लेन मैक्सवेल और कैमरून Green, उनके ऊपर दबाव है, वो अगर परफॉर्मेंस नहीं करेंगे तो आपको Will Jacks को लाना पड़ेगा। Will Jacks आप जानते हैं पिछले साल वो RCB के खेमे में थे, लेकिन इंजरी की वजह से वो नहीं खेले थे वहाँ पर एक भी मुकाबला, लेकिन इस सीज़न वो बेंच पर बैठे हुए हैं। Will Jacks के पास काबिलियत है बड़े बड़े शॉट्स लगाने की और वो अच्छे स्ट्राइक रेट के साथ रन बना सकते हैं। दूसरी तरफ अगर इस टीम की बात करें RCB की, कुछ और बदलाव चाहिए इस टीम को। चलो Will Jacks आ जाते हैं तो फिर जाएगा कौन बाहर? अब इसमें RCB को लेना पड़ेगा बोल्ड फैसला, नाम में उनके बोल्ड है तो भाई फैसला भी अब बोल्ड लेना पड़ेगा। अब बात यह जाती है कि RCB की टीम किसे बाहर करेगी अगर Will Jacks को लाती है, क्योंकि फिर विदेशी खिलाड़ियों वाली बात भी आ जाती है ना कि चार ही रख पाएंगे और फाफ डु प्लेसी आपके कप्तान है, तो कैमरून Green या मैक्सवेल, इनमें से क्या किसी एक खिलाड़ी को RCB की टीम बाहर करेगी? क्या इतना बड़ा फैसला ले पाएगी RCB की टीम? ये एक बड़ी बात होगी, क्योंकि मैक्सवेल उस तरीके से परफॉर्मेंस आ नहीं रही है। मैक्सवेल को लेकर देखो यही बात होती है कि परफॉर्मेंस नहीं आ रही, नहीं आ रही, लेकिन उस खिलाड़ी को लेकर आपको पता है कि वो एक मैच हारा हुआ आपको जिता कर दे देगा जो कोई और नहीं जिता सकता था। लेकिन कब तक? क्योंकि अगर इसी तरीके से स्टार्टिंग में RCB मैचेस हारती जाएगी, ग्लेन मैक्सवेल के परफॉर्मेंस नहीं आएंगे, तो फिर बाद में परफॉर्मेंस आने के बाद भी उन परफॉर्मेंस का क्या काम। तो ये बात है ग्लेन मैक्सवेल के साथ। कैमरून Green, इन्हें इतने ज़्यादा पैसे दिए भाई, ट्रेड किया गया था मुंबई से, स्टार्टिंग में मैचेस भी दिए गए, उस हिसाब से इन्होंने परफॉर्मेंस नहीं दिया है, रन नहीं बनाए हैं, नंबर्स भी इनके कई बार ऊपर नीचे हुए हैं, कभी तीन पर, कभी चार पर, कभी पाँच पर। तो बात यही है कि अब इन दोनों में से कौन बाहर जाएगा? Will Jacks आएंगे। Will Jacks प्रैक्टिस कर रहे थे, उनको देखकर भी यही लग रहा है कि भाई मौका मिलेगा जल्दी, लेकिन फिर RCB की टीम किस मैच में मौका देती है ये देखना होगा। बाकी यहाँ यानी कि मुंबई के खिलाफ मौका दे सकती है RCB की टीम, अच्छा मुकाबला होने की उम्मीद है, रन बन सकते हैं इस ग्राउंड पर ढेर सारे। तो ये मुकाबला दोनों ही टीमों के लिए ज़रूरी है। बाकी RCB की टीम में Playing 11 में कुछ और बदलाव की बात करें तो क्या गेंदबाजी में बदलाव हो सकते हैं? Lockie Ferguson एक ऐसा खिलाड़ी है जो बैठा हुआ है, टीम ने अल्जारी जोसेफ को खिला लिया, भाई रीस टॉपले को खिला लिया, लेकिन अभी तक Lockie Ferguson नहीं खेले हैं। विजय है जो, उनको मौका नहीं मिला है, जो विजय तेज़ गेंदबाज हैं विजय कुमार व्यास, उनको मौका नहीं मिला है। बाकी महिपाल लोमरोर, उन्होंने इतना अच्छा परफॉर्मेंस दिया था पिछले से पिछले मुकाबले में, लेकिन पिछले मुकाबले में उनको मौका ही नहीं मिला, बताइए राजस्थान के खिलाफ। तो RCB Playing 11 में क्या कुछ गलतियां कर रहा है ये देखना होगा, और अगर गलतियां कर रहा है तो उनको सुधार कर ले जल्दी, क्योंकि RCB के लिए ये मुकाबला बहुत ज़रूरी है। अब उन्हें जीतना होगा भाई, एक ही मुकाबला जीते हैं और स्टार्टिंग के इतने मैचेस निकल गए, 5 मैच निकल गए, एक मुकाबला जीते हैं, तो अब चाहिए जीत। और RCB की टीम के अंदर काबिलियत है जो हरा सकती है। तो आपने देखा है कि किस तरीके से टॉम मूडी ने कहा कि भाई दबाव है, फाफ डुप्लेसी तो नहीं जा सकते, लेकिन हाँ ये है कि कैमरून Green और ग्लेन Maxwell के ऊपर प्रेशर है। तो आप लोगों को क्या लगता है कि यहाँ पर Will Jacks को लाना चाहिए और किसकी जगह लाना चाहिए? तो कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, Sports Tak को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन की घंटी दबाइए। वीडियो अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिए।